सो गाइस मैं देख रहा हूं यार कई सारे लोग यहां पर मिल करके हमारे यूटूबर भाई सुरच कुमार को टार्गेट कर रहे हैं हाला कि मैंने भी सुरच कुमार के ऊपर एक वीडियो बनाया था बट कहीं न कहीं वह वीडियो जैनुवन था और मेरा परसनल एक्सपीरें क्लामेक्स आपको रुला देगा बट ऐसा नहीं है क्लामेक्स आपको रुला था निया बट कहीं न कहीं आपके अंदर एक इमोशनल टेच डाल देता है और यह बात मैंने खुद अपने रिव्यू के अंदर कहा था कि मूवी आपको लास में एक इमोशनल टेच देगी बट अगर बात करते हैं रुलाने वारा सीन के तो ऐसा कुछ था ही नहीं सिम्पल सी बात है गý想 आप लिक मूवी डूलिघान से देखा होगा तो आप मेरी इस बास से इंतर्वल के पहलेिया इसे सीन से कंई Queen French के आपको लगेंगे जो कहीं नहीं आपको बॉरियत दे सकते हैं अगर आप मुवी को देखोगे तो कहीं ना कहीं दिमाग लगाने वाला चीज हो रहा है इसे में हाला कि इस्टोरी बिल्डप हो रही होती है बड नॉर्मल ऑडियंस के बात करते हैं जो सिर्फ मज़ा लेने के लिए मुवी देखने आते हैं कि अच्छे गाने अच्छे कुछ कमी रहे गई है जो आपको मानना पड़ेगा और यहां सुरज कुमान ने इतारिफ भी कि कि भाई क्लामेक्स काफी अच्छा है टॉप नौच कि यहां पर वीजुल्स आपको मिलते हैं सिनमेटोग्राफी काफी जबद सकी खास तोर पे क्लामेक्स के अंदर की बवाल और जो सर्प्राइज आपको मिलता है क्लामेक्स के आपको वो भी काफी शौगिंग था और यह मानना पड़ेगा यह अच्छे पॉइंट्स थी जो उस बंदे ने शेर किये तो अगर कोई बंदा जो मुवी देखा है और उसने खुद उस हीरो के साथ इंटर्वी किया है ज कहीं ना कि मेरे अंदर भी रहेगा भाई की चलो ठीक है मैंनों उनका इंटर्व्यू लिया है उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया है वह मैं बता दिया लेकिन कहीं ने कहीं जो स्टोरी के अंदर जो कहीं ने के डिरेक्शन के अंदर कुछ ने कुछ चीज़े रही और यह रियालिटी है भाई सब 95 के अंदर इतने तगड़ी मोवी इतने तगड़े वीएफेक्स इतने तगड़े विज्वल्स फुल 3D एक्सपीरियंस अगर आप 3D के अंदर देखोगे इस खास तोर पर जो चाकू फेक नाला सीन आता जो लहरे आती है जो बारिश और सीन या फिर सच में आपको परिशान कर देगी ऐसी बाते नहीं बट फिर भी ऐज़ा किच्चा सुधीप फैन एज़ा विक्रान तो ना के जितना नाम सुना जितना इसका बस था जितना इसके इंट्रूइस के अंदर देखा उतना कुछ भाई साब भैंकर अपने को नहीं मिला यह रियालिटी है अगर कोई इस बात को बोर रहा है तो मेरी साब से उससी सपोर्ट करना बनता है यहां पर फुल और भाई साब सूरज कुमार को सपोर्ट करूंगा कि भाई उस बंदी ने जैनुवनली काफी अच्छा रिवीव दिया काफी जबुदत सरीके से बात यह अ और यह भी हकीका थे कि मूवी कहीं न कहीं काफी अच्छी है बट फिर भी कहीं न कि दो बोलते ना दो नजरिया आपके अंदर आ जाता है अगर आप ऐसा पैन इंडिया मूवी देखते हो विक्रांत रुना देखते हो तो कहीं न कहीं आपके अंदर यह थोड़ी सी कमी वा बबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब